असलाम लेकुम कैसे हैं आप सब लोग किचन विद नौरीन में मैं हूँ आपके साथ और आज जो है मैं रमजान की प्रपरेशन कर रही हूँ जो फ्रीजर में चीज़े बना के रखनी होती हैं तो वह सब चीज़े आज मैं बनाऊंगी तो मैंने सबचाए कि क्यों ना मैं उस चानल पर अप्लोड है तो सबसे पहले मैं बनाने जारी हु रुच्छ चामी कबाब के लिए लिए है मैं आप ले लिया है और यह रूभ तक्रिमाब ने थैसेusan पर ब्रक्ष चीज डालूंगे और वह आपको दिखाती हो उसक बाद रूद it यहां गने ले ली है साविद लाल मिर्च , अबनती है मेरेगर , अबढ़ यहीं ले लिए HIM faff同 जादे से ले लिए , लसन गाड़वी इसकें बास केयए Ander , मैंने 6 साथ जरीषस तरीके मोटे मोटे से डाल दिया है और थोड़ा सो डाल दूगी अध्रक तो होगी अथे बस डाल दूगी एक डाल दूगे इसके अंदर जीरा नमक बस बस डायका नमक डालेंगे इसके अंदर और दाल जो है वो मैंने भिगो दी है यह डाल दी दावची नहीं और एक डाल दी बड़ी एलाइची थोड़ी सी लॉंग थोड़ी सी काली मिर्च यह सब चीजे भी डाल देंगे हमारा गोश्पूल करीके से पक जाएगा उसके ब पूपल कर लेड लगा दूंगी और इसको बिल्कुल गोश्टेंडर होने तक के मैं तका लूंगी हम दूसरी रसीबी की तरफ तो अब मैं पैनाने जानी हूँ चिकन समोसा तो बार्वी की फ्रेवर की पैनाती पर निकाल लेंगे यह पाफी अच्छा होता ही कीमान पहले अच्छा नहीं होता होगा लेकिन मैंने इसको यूज के तो यह अच्छा था तो सबसे पहले में डालूंग इसके अंदर शान का यह एका मसाला ज़रा स्पाइसी से बंते मेरे गर में इसको स्पाइसी सा बनाएंगे अफ्लीबर टेबली स्पून के जितना मैंने स्केंदर तो यहां पर मैंने ले लिया है विल्कुल थोड़ी सी कुटी मिलाल मिर्च जीरा डालेंगे स्केंदर थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ी सी लल्दी कुटी मिलाल मिर्च डाल दिये थोड़ी सी प्रच्छी लिए इसके अंदर अभी काफी सारी प्यास पागर अगर भी डाल तो इसलिए जो है इसके अंदर इसपाइस जो है वो थोड़े मैं तेज ही रखूँगी इसको अच्छे से मिक्स करूँगी यह मिक्स हो गया है तो यहां पर मैंने एक कल्हाई ले लिए उसमें थोड़ा का डालूंगी बिल्कुल वाइल समुसे और कबाब जो है वो अपने प यह ले लिए है मैंने धन्यास इसको अरफ्री कर लेता है यह रे लेंगे और इसको जो है हम ड्राय रोस्ट पर जो है यह हमारा चिकन भी रडी हो रहे है तो चिकन पानी वानी शोड़ दिया है तो यह हलकी आश पर खुदी पकता रहेगा यहां पर बाइपन ले लिया है इ मैंने काफि सरी दी है बड़ी बडी जोती मैरे पास और दो फिल दाती है इसम्री मिट्शन ठाट गी इसको मिख्शे पर खुदी अपर करेंगे अ मैंने जो है यह जीरा डाल दिया है आफ कप की जितना और इसको जो है मैं बिल्कुल ड्राय रोस्ट करके इसको कूट के रख दूँगी गुना हुआ जीरा जो है बहुत रमजानों में काम आता है तो वह भी रेडी कर लेंगे आज इंग इंग अबना आरे जारी नों चिकन पेटिस के लिए मैंने कटाई दे लिए और दो अधर लेजी के मैंने प्याज और सुपरिकुल मैंने इसमें रालूंगे मैदा पक्रीबन दो तिल टेबली स्पून के जित्मा इसको जो है मैदे के साथ भूनेंगे इसमें इसमें आपने इसमें प्रूंगे झाल, का ये प्याजर को ये इसमें इसमें आप पकालश्व को ज कुछ मैं इस तरह से बना होंगी, कुछ मैं किसी और शेख से बना की हूँ, कुछ मैं किसी और शेख से बना की हूँ, और इस परी के से, इसको हलिकाली कमें, ज़स कर दूंगी, इस तरह से, और जब सारे ये रेट देखें, काफी हो रहा है, मुझे लग रहा है, रखने पड़ेगी, मुझे दुबारा से इसको फ्रिज में, इस तरह से इसको, मुझे बना काफी है, मुझे बना की हा इसा रहा है, इस तरह से थाली सर्णेश, कि जब सुर्ण ह sacred जर मुझे हो बड़ी, मुझे इसको रहा है, मुझे लगिए तो यह देखें शामी करबाब का मसाला रेडी हो गया है और थोड़ा इसको अड़ा कर लिया है मैंने इसको मपीस लिए अब यह पेज़के इसके अधाय मा डाल दूँगी अल्डे तो वैने वही लिए जो अभी वैने पॉक्त में यूज किया था यह दाल दूँगी पॉड़ी ना और यह मसाला इक मैं आती हो तो इसका वीजियो लिंक है मैं आपको देजूँगी ने शामी कबाब का इस मसाले से अच्छे बनते हैं यह अच्छे से मिक्स करके शारी कबाब की टिकिये बना लेंगे और इसको पहले मैंने ट्रे में रिकाले थे लेकिन ट्रे मुझे से लग रहा था कि फ्रीजर में काफी जगा लेगी तो इसलिए मैं इसको एक छोटी पर इसको मैं रख जाती हूं काम करके तो इसके मैंने यह परती है थे समोसी की पर्टिया तो अब मैं बनाओंगी यह समोसे तो यह मैंने जो है स्लवरी मेरा ली है इसकी और हम समोसे बनाते रहेंगे इसके नहीं हमारा बहला ही समोसा बन रहे है थोड़ा जैसे बनाएंगे इसको मेरे हाल सही लगता है इसको तरीके से बनाते चाहँगे । यह प्रिकती जऊँगी मैं। समसु की recipe मेरे चानल पर upload है। जितनी ही चीज है मैंने आज बनाए यह सारी compose कने आपक्रूद के अदे डिया। सब को दो आफ ऍनुन के महांक है। झाल झाल यह सारे बना के रेडी कर दिया है मैंने और एक पैकेट में से बिल्कु ठोड़े से बचे तो यह हो गया है तो इसको मैं रखूंगे फीजर के अब मैं एक मैं अबिनेशन बना के रखूंगे चिकन तिका फ्लेवर की तो यह भी पूरे रमजान बहुत ही काम आती है तो पास् यह भी चीज की फिलिंग बनानी हो तो उसके लिए यह मैं जरूर बना के रखती हूं आव ऐसे भी रमजान के अलावा भी नस्को बना के रखती हूं बहुत काम आती है यह तो यह मैंने लेगे है एक किलो चिकन हैंगे बॉल्लेस लिए और इसके मैं पीसी स्टर दूंगे चटे-चटे चटे टेबल स्पून और वन टेबल स्पून डालोंगी इसके अदर यह मैं पैप्रिका तोड़ सी डाल दूंगे हल्दी क्वाटर टीज स्पून के जितनी क्वाटर टीज स्पून के जितना डाल दूंगी नमक और भूआ है जितना डालोंगी इसके अदर एतना इसके दर बहुत ही अच्شक्च्छ फूब हाती है इसके अिंदर और बन टेबल स्पून डालोंगी इसके अदर मैं तिका मसाला तो यह शान का है मेरे पास अजिए तिका मसाला नहीं है यह तंदोरी मसाला है बहुत ही डाल देंगे लेमन और 2 टेबल स्पून डाल दोगे इस खेंदर में दही भर भर के डालेंगे 2 टेबल स्पून ये 3 टेबल स्पून हो गया वैसे और इसको मैं करनेंगे अच्छी से मिल्क्स ये वाली नॉर्मल शॉपर होती है ये ले लिए मैंने ये जिप लोग बैग नहीं है मेरे पास तो इसको हम नॉर्मल जो ठैली होती है इसमें भी कर सकते हैं इसको इस तरीके से करके मैं चार अंदाजे से कर लोंगे चार हिससे इसके ये से करेंगे इसको ताके ये जब इसको डी फ्रोस करेंपों तो इमार्सना। बाकि के कि भी बन गर लूगी तो यह देखें मैंने इस तरीका से चार बना लिया है है तो यह मारद ला बहुत सारी चीजे मेड应 ने तयार हो गय surface यहां पे मैंने आपको दिखा थे कि वैनने शामी कbapp बनाये हैं और यह मैंने बनाया थे चिकन केक समूसे यह भी रेड़ी हो गये है तो यह यह पेटी जै कि बनाइ थे बहुत ही मज़े कि बनायी पेटी भी और वो तिक्टा भी तैयार कर लीया है एक ही इस इसकी definitely इसे जो है रडी हो गई है माशालला बहुत ही रहाएगा सब कुछ मेने लिए तो अब मैंने यहां पर ले लिया है एक जिपलोग इसके अंदर मैं रख दूँगी यह समोसे यहां पर जो पॉफ हैं उसके निचे मैंने यह इस तरीके से इसी का वर्डर पेपर रख दिया था तो इसके साथ ही मैं इसको रखोंगी इस जिपलोग बैक के अंदर सागे चिपके ना और यह भी हमने ट्राइ कर लिए हागे बहुत ही मज़े के बने है आर समोसे बीं बने होगी रखते हैं तो उसके लगै पेपर लगया हूँआ था यही मैंने इसके लगा दी है सात सात में में तो काफी बोलाई यह speaking गैक है इस विए मैं यह बंदा पड़ा को शाथ है गोशी दिव मेरा इस के फ़र माशाओ ला सारी चीजे जो है बन्की मेरी रेडी हो गई है तो इसमें जो है मैंने जीरा रखा है और यह मैंने जो दही पड़ो का मसाला बनाया यह वह है और इसको मैंने नौर्मल शॉपर के अंदर रखा जो पर शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा इन्शाला एक और सिंपर और मज़ितार रेसिपी के साथ में दुबारा हाजिर होंगी जब तक के लिए अल्ला हाफिज